पकौड़ियाँ तो आपने पहले बहुत खाई होंगी, लेकिन ऐसी मज़ेदार, टेस्टी और हेल्दी पकौड़ी आपने पहले कभी नहीं खाई होगी। आप एक बार इस तरह से पकौड़ी बनाएँ, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी भी लगती है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट, ऊपर से करारी। शाम के नाश्ते में तो फ्रेंड्स कमाल करेगी, वाह। तो चलिए बनाते हैं इस हेल्दी और टेस्टी पकौड़ी को। इसके लिए हमने लिए हैं चने, गेहूँ के आटे लिए हैं हमने दो चम्मच के करीब, आलू लिए हैं दो और प्याज। तो आलू को हम सबसे पहले ग्रेट कर लेते हैं। इसे हम अच्छी तरह से ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें देखिए पानी में डालकर हमने इसे अच्छी तरह से धो लिया है। इसके लच्छे आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं। तो चलिए अब हम प्याज को काट लेते हैं। तो प्याज को भी हमें बारीक बारीक ही काटना है, ज़्यादा मोटा नहीं काटना है प्याज को, नहीं तो ये पकौड़ियाँ जो हमारी बनेंगी वो कुरकुरी नहीं बनेंगी। तो अब हम क्या करेंगे कि एक बाउल ले लेते हैं और बाउल में हम सारे इंग्रेडिएंट्स को डाल लेते हैं। तो ये देखिए मैंने डाले चने, आलू के लच्छे हमने डाल लिए हैं जो हमने ग्रेट करके रखे थे। आप इस तरह से पकौड़ी बनाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, मैं आपको बता नहीं सकती। तो फ्रेंड्स मुझे लग रहा था कि ये बाउल मैंने कुछ छोटा ले लिया है, तो मैं इसे बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। तो ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे प्याज और साथ ही डालेंगे हरी मिर्च, दो से चार लहसुन के जवे हमने चॉप करके ले लिए हैं, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च और जीरे का पाउडर लिया है हमने, चिली फ्लेक्स लिया है हमने आधी छोटी चम्मच, और टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे नमक, साथ ही लेंगे हल्दी पाउडर, इससे अच्छा सा कलर भी आता है। और अब लेंगे हम गेहूं के आटे। जी हाँ फ्रेंड्स, गेहूं के आटे ये हमारी पकौड़ियों को अच्छा सा बैंडिंग देगा और हमारी पकौड़ियों को और भी ज़्यादा हेल्दी बना देगा। इस तरह की पकौड़ी अगर आप बनाएंगे तो बच्चे बड़े सभी शौक़ से खाएंगे और नुकसान भी नहीं करेगी। तो हम इसे ज़रूरत पड़ी तो और इसमें पानी ऐड करेंगे, नहीं तो प्याज अपना पानी खुद ही छोड़ देती है, तो ये थोड़ी ही देर में और भी ज़्यादा स्टिकी हो जाएगी। तो ये देखिए हमें इस तरह का इसका बैटर बना लेना है, ठीक बैटर है फ्रेंड्स। तो ये हमारा बैटर हो चुका है तैयार। तो अब हम चलते हैं पकौड़ियों को फ्राई करने के लिए। तो मैंने इसे रिफाइंड ऑयल से फ्राई किया है। मैं कढ़ाई में तेल डाल ले रही हूँ। आप इसे सरसों के ऑयल से भी फ्राई कर सकते हैं, इसके टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये देखिए तेल हो चुका है गर्म और मैं इसमें थोड़ी-थोड़ी सी टॉपिंग कर रही हूँ पकौड़ियों की। तेल आप शुरू शुरू में गर्म रखिएगा और फिर गैस को स्लो कर दीजिएगा ताकि हमारी पकौड़ियाँ अच्छी तरह से अंदर तक पक जाएं और ऊपर से क्रंची क्रंची रहें। तो ये देखिए, अब मैं इन्हें पलट रही हूँ। हमारी पकौड़ियों में एक अच्छा सा कलर आ चुका है और इससे बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। आप इस तरह से पकौड़ियाँ बनाएं, घर के सभी लोग दौड़े दौड़े किचन में चले आएंगे कि क्या बन रहा है। तो ये देखिए, मैंने सारी पकौड़ियों को फ्राई कर लिया है और अब ये सर्विंग के लिए तैयार है। ये देखिए, इनमें कितना अच्छा सा कलर आया है, कितनी क्रंचीनेस है ये पकौड़ी। और थोड़ी सी ठंडी होने के बाद इसमें और भी ज़्यादा क्रंचीनेस आ जाती है, बिल्कुल कुरकुरी सी लगती हैं। तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो मैंने इसे टमाटो सॉस और मेयोनीज़ के साथ सर्व किया है। आप अपनी मनपसंद किसी भी चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं और इन्जॉय करें आप इस पकौड़ी को। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती है? अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक करें और चैनल को करें सब्सक्राइब।